विवेक नारायण जी, दो सवाल है छोटा छोटा आंसर। एक तो ये कि राहुल गांधी ये कुछ सीट रखेंगे नहीं, वो तो आ गए, बस जैसे होता है बस में झोला रख दिया है और हम नीचे आ गए, बीड़ी वीड़ी पी रहे हैं, चाय आय पी रहे हैं, बाद में दीपक जी आएंगे बैठेंगे, वो हमें जाना नहीं, हम तो झोला रख दिए हैं। क्या ऐसा चुनाव में अगर मैसेज हो जाएगा तो उसका क्या असर पड़ेगा? जो दूसरी बात नावेद कह रहे हैं कि चुनाव कांग्रेस के लिए हिसाब से ठीक ट्रैक पे जा रहा था, डिस्ट्रैक्ट हो गया और मामला फिर भैंस पानी में चली गई। विवेक जी।
देखिए देखिए मैं पहली बात कह रहा हूं कि देखिए, जब प्रधानमंत्री जी अहमदाबाद और बनारस से लड़े थे तो उस समय ये सवाल कितना उठा था। आज इस सवाल का कोई औचित्य नहीं है कि वो एक सीट छोड़ देंगे। ये तो कोई पहली बार घटना नहीं हो रही है देश में। दो जगह से चुनाव तो इसके पहले भी राजनेता लड़ते रहे हैं, तो लेकिन इस समय ये उठने का ये एक, एक नैरेटिव सेट करने की बात हो रही है। इस समय ये सवाल उठने का समय नहीं था, न कोई ये प्रथम बार देश के इतिहास में हो रहा था कि दो जगह से राहुल जी चुनाव लड़ रहे हैं, इसके पहले भी हो चुका, लेकिन तब इस तरह के सवाल नहीं उठे, तो ये थोड़ा सा दोहरापन लगता है।
जी। जी।
ये दूसरी बात मैं कहूंगा कि जो सिको जी ने बात कही है कि जो कांग्रेस के फेवर में माहौल बन रहा था, तो राहुल हमें ये क्या नाम रायबरेली और amethi की सीट से तीन दिन से जिस तरह का घटनाक्रम चला है, इससे वो चीज डाइल्यूट हुई है, ऐसा कुछ नहीं हुआ। ये तीन दिन से आज जिस तरीके से और विशेषकर आज जिस तरीके से मीडिया में इस बात को amethi raebareli को लेकर चर्चा हो रही है, ये कांग्रेस की जीत है। और अमिताभ जी देख लीजिएगा आप ये कि आने वाला चार जून के बाद amethi raebareli दोनों से कांग्रेस जीत के आएगी।
ठीक है विवेक जी, जी जी ठीक जी
कार्यकर्ताओं का मनोबल इससे उत्तर प्रदेश में बढ़ा है और उसका भी सकारात्मक असर चुनाव में पड़ेगा।
जी जी ठीक है जी। दीपक मिश्रा जी, कांग्रेस कह रही कि हमने इतना अच्छा माहौल बना दिया कि सपा को भी धक्का लग जाएगा, इनका भी बेड़ा पार हो जाएगा जहां जहां अटक रहे हैं।
ये मतलब नहीं था अमिताभ जी, ये आज का आशय नहीं।
दीपक जी, भाई अच्छा माहौल बनता तो सबको लाभ होता है घर में।
हमारे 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 इंडिया गठबंधन के महत्वपूर्ण घटक हैं
नहीं, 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 बहुत बढ़िया। ना, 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 मैं आ, आप, आप, आ,
जी
समाजवादी पार्टी हमारे महत्वपूर्ण घटक हैं, ऐसा कुछ
नहीं, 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 अ,
जी
नहीं है, सामूहिक प्रयास है।
ऐसा है, अ, <clears throat> विवेक जी का विवेकपूर्ण तर्क नारायण करे कि सही हो। अच्छी बात है, माहौल बने, हम जले तुम जले, फर्क क्या, रोशनी होनी चाहिए। सांप्रदायिक शक्तियां हारे और, अ, वातावरण में परिवर्तन हो, क्योंकि दस साल बहुत होता है, दस साल बहुत होता है।
ये चुनाव इंडिया गठबंधन लड़ रहा है, कांग्रेस नहीं।
अच्छी से अच्छी सरकार को भी पलट देना चाहिए लोकतंत्र के हित के लिए।
जी
मुझे मंडेला अवार्ड मिला है, मंडेला जी से संवाद करने का मौका भी मिला है, तो मैंने मंडेला जी से एक सवाल पूछा, आपसे व्यक्तिगत बातचीत में शायद इसकी चर्चा कर चुका हूं, उन्होंने अपनी किताब में भी इस बात को लिखी है।
जी
तो बुजुर्ग हो गए थे, मैंने कहा कि आप तो स्वस्थ हैं, आप तो दोबारा राष्ट्रपति हो सकते हैं। तो मंडेला जी ने जवाब दिया, गांधीवादी मंडेला ने जवाब दिया कि पांच साल बहुत होता है राष्ट्रपति के लिए, दोबारा बनता मैं राष्ट्रपति पद को और राष्ट्रपति पद मुझे, दोनों एक दूसरे को बोर करते हैं।
ठीक जी।
तो प्रधानमंत्री जी दीनदयाल जी के आदर्शों पर चले और प्रधानमंत्री पद का त्याग करें।
जी ठीक जी
और अब ये जरूरी नहीं है कि हर गलत को अपने ही ढांचे में ढाला जाए।
ठीक ठीक है दीपक भाई, बिल्कुल बहुत अच्छी बात दीपक जी ने कही, लेकिन वो ये पर उपदेश कुशल बहुतेरे, जो आचरही सो नर न घरे नेरे, ये बात अगर मुलायम सिंह जी को बताते हैं कि कि दादा आप छोड़ो, कहाँ उठना बैठना मुश्किल है, रोज बीमार हो, समस्याएं हैं शरीर में, रहने दो।
तो हमारे भारत जी
एक एक अंदर की बात बता दूं, मैंने एक बार पूछा परिवार में कि भाई अब मुलायम सिंह जी राज्यसभा से आ जाए अगर उनको आना ही है, और एक नौजवान का नाम मैंने लिया, वो तो वो, मैंने कहा उसको वो लड़ जाए चुनाव, बोले ना नेताजी नाराज हो जाते हैं, वो कहते ना हम लड़ेंगे। ये लालसा विकट है क्या, इसको पार्टी के खांचे मत बांटो महाराज। नेहरू जी को ये सलाह नहीं दी थी, जब पैरालिसिस हो गया तभी माने, अरे ये, ये ना ये सब अभी नहीं, अब नहीं विवेक जी ना मेरे साथ नहीं, ठीक, उनको सलाह देना चाहिए था कि भाई एक बार रह लिया, गांधी जी ने बना दिया, अब उसका जिंदगी भर रहोगे।
नेहरू छोड़ना चाहते थे, ने,
शारीरिक अवस्था के ही कारण नेहरू जी गए ना, अन्यथा तो नहीं जाते। और जिंदाबाद करने वाले जिंदाबाद करते, यहां आपत्ति है। एक और सवाल उठा, शायद विवेक भाई ने कहा कि पहली बार नहीं हो रहा, या दीपक जी ने कहा हाँ चुनाव दो जगह से लड़ते रहे लोग। विवेक भाई ने कहा कि उन्होंने नाम नहीं लिया, मैं नाम ले लेता हूँ। उन्होंने नरेंद्र मोदी का वो संदर्भ दिया कि वो, वो बड़ौदा और कहाँ से, बनारस से लड़े, दो जगह से, तब किसी ने सवाल नहीं उठाया। एक व्यवहारिक बात कह देता हूं विवेक जी, मैं तो किताबें तो पढ़ी नहीं, मैंने जीवन पढ़ा है। क्या आनंद दुबे के पास के शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ज्यादा है, क्या ये जनवरी में सवेरे उठ के कुल्फी खा लेंगे? क्या आप जून में सवेरे उठ के कुल्फी खाओगे तो बीमार पड़ जाओगे, क्योंकि आपके पास रोग प्रतिरोधक क्षमता नहीं है। ये कोई रॉकेट साइंस है समझना। जब कांग्रेस अपने जलाल पर थी तो कांग्रेस को सब माफ था मित्र। आप लोग ये क्यों नहीं समझ पा रहे हो? मैं नहीं, मैं इस बात से हैरान हूं दीपक मिश्रा। आप भी अगर मुलायम सिंह की सपा समझ रहे हो आज के दौर में तो आपको भी प्रणाम। अरे कुछ करके तो दिखाओ पहले, जिता दो दस पंद्रह बीस सांसद, हम मान लेंगे नेता हो आप लोग दीपक जी। अन्यथा मान लो कि भाई हमारी इम्यूनिटी कम है तो लौकी नींबू डाल के और पुदीना की चटनी और सूखी रोटी दो खा लो, चुप सो जाओ। नहीं, किसने कहा कि बटर नान खाएंगे? नहीं पचा पाएंगे ना आप। वो स्थिति कांग्रेस की है।
वो 303 सीट जीत के जो करेंगे, वही आप चवालीस सीट पर करना चाहते हैं तो फिर तो फिर मुश्किल है भाई। ये कड़वी बात है, लेकिन सच्ची बात है। जब भाजपा की दो सीटें आती थी विवेक जी तो ये भी लौकी की सब्ज़ी खाते थे, क्या? और कांग्रेस मलाई कोफ्ते खाती थी, क्या? क्योंकि वो पचा सकती थी। आप क्यों नहीं मानते हैं? आप पता नहीं कौन सा चश्मा लगाए हैं कि आपको लगता है कि नहीं नहीं, उनने किया तो हम भी करेंगे। नहीं भाई, दीपक जी गलत तो नहीं कह रहा। मायावती अगर कांशी राम समझ ले खुद को तो मायावती जी को प्रणाम भेजना पड़ेगा ना लिख के, क्या? और आज की कांग्रेस अगर इंदिरा गांधी समझ ले खुद को तो उसको भी प्रणाम। परिणाम तो दो भैया। और एक बात जान लीजिए भैया, दीपक जी के लिए भी भाजपा पर भी लागू, हर पर लागू है, कांग्रेस पर के संदर्भ में कह रहा हूं। rahul gandhi अपने जीवन में जब तक एक बड़ी सफलता पार्टी को नहीं दिलाएंगे विवेक जी, क्या देश उनको नेता नहीं मानेगा। ठीक, वो कांग्रेस सीडब्ल्यूसी के चेयरमैन हो जाएं, प्रेसिडेंट हो जाएं, कुछ हो जाए, गार्जियन हो जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। क्या ऐसे ही एक सफलता अखिलेश जी को दिलानी होगी अपनी पार्टी को अपने दम। दीपक जी ये भी आप भी नोट कर लो, नेता तभी कहे जाएंगे। मायावती जी डिके कर रही हैं लगातार, उनका ग्राफ नीचे जा रहा है। कांशीराम के समय में जो सफलता आई वो दोहरा नहीं पाई ना मायावती कभी। नरेंद्र मोदी आप सबसे इस मायने में अलग हैं। ये तर्क दीपक जी वाला हो सकता है, लेकिन ये तर्क मजाक ज्यादा है। इसको इस ढंग से हम क्यों नहीं लेते कि 10 साल दो बार जनता ने प्रचंड बहुमत एक आदमी के पीछे दिया। कोई तमंचा लगा के सरकार हासिल होती है क्या? उत्तर प्रदेश को देख लीजिए, मुलायम सिंह जी रहे 3 बार, दीपक मिश्रा, मायावती 4 बार रही, कोई भी सरकार को दोबारा ला पाया नहीं। योगी आदित्यनाथ लेके आए ना, 38 साल का रिकॉर्ड टूटा ना, कैसे खारिज कर देंगे आप? और आखिरी बात कहूंगा, डर डर की बात भाजपा ही कह रहे हैं इसलिए मैं नहीं कह रहा विवेक जी ना, मेरे पास अपना विवेक भी है। उत्तर प्रदेश में एकमात्र सीट थी कांग्रेस के पास। दीपक मिश्रा आप भी सुन लीजिए, आप चिंतक व्यक्ति हैं, क्या? एकमात्र सीट थी जीती हुई, वो राहुल जी ने अपने लिए रख ली। क्या?
नहीं, हेड ऑफ द फैमिली का यह व्यवहार ठीक नहीं, हेड ऑफ द फैमिली का यह व्यवहार ठीक नहीं है। रायबरेली किशोरी लाल को लड़ाते, खुद amethi लड़ने जाते, तो मैसेज दूसरा होता कि हमने अपनी भुजाओं के बल पर भरोसा किया। एक सीट बची थी आपके पास यूपी में, वो आपने कहा भैया लेंगे, इधर रखो, इधर पीछे वाली जेब में रख दो, चुप चुप छुपा लो। क्या ये वैसी बात है? दस बच्चों का घर है, दस पर दस लोगों का नावेश्य को, क्या एक रोटी कहीं से आई, बाप ने छुपा के अंदर रख ली, बोली हम खाएंगे, तुम लोग जिंदाबाद करो बाहर जाके हमारा। क्या बच्चे टुकुर टुकुर देख रहे हैं, करे एक ही रोटी सो अब्बू ले गए हैं, और रूह अफ़ज़ा के साथ खा रहा है भिगो भिगो के। ये तरीका ठीक नहीं ना। मेरी बात दिल में समझ में आई, यहां टीवी पर मत बोलिए, बोलना भी नहीं चाहिए, आप लोगों को पार्टियों में रहना है, मुझे तो किसी पार्टी में जाना नहीं। लेकिन दीपक मिश्रा इस बात का आ, की आलोचना नहीं कर पाओगे आत्मा में कि बड़ा नेता बनने के लिए जरूरी था कि जो एकमात्र जीती हुई सीट थी वो किसी कार्यकर्ता को दे देते और कहते जो सबसे कठिन सीट हो वहां मैं उतरूंगा। क्या नरेंद्र मोदी बड़ौदा और गांधीनगर दो जगह से नहीं लड़े थे? जब वो बनारस लड़ने आए थे उससे पहले उनका बनारस से क्या वास्ता था, बताइए क्या वास्ता था? लड़े ना, रिस्क लिया ना। आप उनसे तुलना किए दे रहे हो। किशोरी लाल जी ने चार दशक तक आपकी सेवा की, गांधी परिवार की, पार्टी की नहीं। क्या अच्छा नहीं होता उस सेवा के पुरस्कार में कहते कि किशोरी जो एक सीट जीती हुई है उसमें तुम्हें खड़ा कर रहे हैं, जाओ। क्या हम तो कहीं से भी लड़ लेंगे। दिक्कत तब होती है जब नेता कहते हैं कि हम बड़े हैं और चुनाव लड़ने की बारी आए तो कहते गुड्डू जरा गूगल मैप निकालो, क्या सबसे सुरक्षित कहां है वहीं जाएंगे। नहीं, युद्ध में उतरिए। सोना भी धातु सोने बनती है जब तो तपना पड़ता है ना विवेक जी। क्या राहुल जी तो इतनी बड़ी यात्रा निकाल के आए थे देश भर में, कांग्रेस ने कहा था माहौल बदल गया है, तो amethi से लड़ लेते, क्या दिक्कत थी? और मेरा मन किशोरी लाल जी के लिए भी वो है क्या कि हर पार्टी में किशोरी लाल मिलेंगे दीपक जी, उनको सम्मान देना सीखिए। लुधियाना से जब आए थे किशोरी लाल तो नौजवान थे, लड़के थे, क्या आज बुढ़े हो गए? यही कागज जमा करने और कागज लाने ले जाने में वो जननेता नहीं है। और ऐसा भी नहीं कि कोई इलाके में कोई उनको लोग नेता के तौर पे जानते हैं, ऐसा भी नहीं है। ये भी प्रियंका जी की बात से मैं सहमत नहीं कि सब इनको जानते हैं, इनको ये सबको जानते हैं, ऐसा भी कुछ नहीं है। हाँ, ये एफिडेविट बनवा के लाओ, ये सर्टिफिकेट लाओ, ये बारसान का सर्टिफिकेट लाओ, ये फलाने का लाओ, ये संपत्ति के कागज फोटो स्टेट कराओ, अटेस्ट कराओ, उस टाइप का काम करने वाले व्यक्ति हैं। आज सांसद हो गया कोई व्यक्ति गांधी परिवार से तो उसके प्रतिनिधि हो गए। सबसे पहले ये जगदीशपुर विधानसभा के प्रतिनिधि बनाया था इनको कैप्टन ने, दीपक जी। सोनिया जी ने प्रियंका को प्रतिनिधि बनाया, प्रियंका ने अपना प्रतिनिधि किशोरी लाल को बना दिया, सबलेट कर दिया। जैसे नहीं पुल बनते तो सबलेट हो जाता ठेका। ये मसला राहुल गांधी के पास अवसर था, वो एक संदेश दे सकते थे कि मैं बड़ा नेता हूं। ये वैसी बात हो गई, राम रावण युद्ध हो है तो रावण या राम में से कोई ये कहे कि हम छोटे वाले से लड़ेंगे, कमजोर वाले से लड़ेंगे, तुम लोग बाकी, तुम लोग सबसे बड़े से लड़ो, ये ठीक नहीं ना। आप नायक हैं अपनी शिविर के, तो सबसे बड़ी लड़ाई में उतरिए, यही साहस है मित्र। धन्यवाद। एक छोटा सा विज्ञापन है, जरा देख लीजिए।
पर ये दिल है कि चख रहा है उन्हीं अल्फाजों का नूर नूर और नूर नूर और नूर नूर।
दूर कितना भी जाओ, इस जुबान से दूर ना जा पाओगे। विमल, बोलो जुबान केसरी।
हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही।
मान गए बेटा, पर अल्ट्राटेक ही क्यों?
आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ एक ही बार बनता है।
घर एक, मौका एक, इसलिए सीमेंट भी देश का नंबर एक। UltraTech, India's number one cement.
झंझनाहट से जल्द आराम पाएं। सेंसोडाइन रैपिड रिलीफ के साथ।
मुझे लगता है राहुल गांधी के लिए रायबरेली चुनाव में एक प्रश्न सबसे ज़्यादा असुविधा वाला रहेगा कि जनता ये ज़रूर पूछना चाहेगी कि अगर आप दोनों जगह से जीत गए रायबरेली और वायनाड, तो कहाँ को छोड़ेंगे और कहाँ से सांसद रहेंगे, क्योंकि बड़ा मुश्किल होता है कि आप चुनाव लड़ें जहाँ से और वहाँ ये कहने कह दें कि हम यहाँ से अगर जीत गए तो रहेंगे नहीं, रहेंगे वायनाड से। और वायनाड को अगर आप हिलाते डुलाते हैं तो अगले साल वहाँ चुनाव भी है केरल में, वहाँ की संभावनाएं भी खारिज हो जाएंगी। ये दुविधा रहेगी। और amethi वाला वृत्तांत राहुल गांधी का जो है कि उन्होंने जिस ढंग से amethi को छोड़ दिया सदा के लिए, वो वृत्तांत रायबरेली में उनका पीछा करेगा और कांग्रेस के लिए असहज स्थिति पैदा करेगा, ऐसा लगता है। धन्यवाद।
Sharda University. The world comes together at Sharda. Admissions now open.